जुलाई सिर्लंका में शुरूई भात और स्रिलंका टीम के बीच वंडे सीरीज में दो एक जीत के बाद भाते टीम की नजर अब शुरू होने वाली तीन मैचों की टीटवंटी सीरीज पर होगी इस सीरीज के लिए सभी मैश वंडे सीरीज की तरह ही आर प्रेमदासा स्टेटियम में खेले जाएंगे अगर बात वंडे सीरीज की की जायत शुरुआती दो मुकाबलों मेजबानों को जीत हात नहीं लेगे लेकिन आकरी मुकाबले में मेहमानों की क्लीन शुरुआ करने की उमीदों को तोड़ते वे उन्होंने शांदार जीत हासिल की ऐसे में आकरी मुकाबले में मिली जीत से उनका मनोबल भी बढ़ाओ जिसे वो टी-ट्वंटी सीरीज में जारी रखना चाहेंगे खेर बात अगर टी-ट्वंटी मुकाबलों की हो तो इसमें चोके और छके काफी मात्रा में देखने को मिलते हैं और इसी वज़े से दर्शकों को सबसे ज्यादा मनोरंजन इसी प्रारूप से प्राप्त होता है बारती टीम में कई ऐसे युवा खिलारी मौजूद है जो छक्के लगाने बहुत ही माहिर हैं ऐसे में स्रीलंका की खिलाब T20 सीरीज में काफी मात्रा में बड़े श्वार देखने को मिल सकते हैं इस वीडियो में हम तीन ऐसे बारती खिलारीों का जिक्र करने जा रहे हैं जिन्होंने स्रीलंका की खिलाब T20 में सरदिक छक्के लगाएं तीन भारती बल्लेवाज जिन्होंने स्रीलंका के खिलाब T20 में सारदीच छक्के लगा इसमें तीन नमबर पर ईवराज सिंग आते हैं पूर भारती और लाउंडर ईवराज सिंग को उनकी बड़े शौर्ट खेलने की काबलियत के लिए जाना जाता है और इसी वज़े से उन्हें स्रिक्षर किंग भी कहा जाता है इवराज ने भारत के लिए T20 में कई यादगार प्रदरसन किये हैं और उन्होंने लगबख सभी टीमों के खिलाब इस प्रारूप में अच्छा करने में काम्याबी हासिल किये इवराज सिंग ने स्रिलंका के किलाम नौ मेचों में 140.9 सुन्य के जवरज़स टे स्ट्राइक रेट से 11 चक्के लगाएं और वोई इस लिष्ट में तीसरे नमबर पर मौजूद है शिखर दावन का नाम दूसरे नमबर पर आता है स्रिलंका दोरे पर बारती टीम के गप्तान की भूमी का निवारे शिखर दावन के लिए टीट्वन के लिए टीट्वन्टी सीरीज बहुत ही एहम रहने वाली है धवन ने टीट्वन्टी में आईपियल में अच्छा किया है लेकिन अंतराज़्टे इस तरपर उनके परदरसन पर हमेशा सवाल उड़ते हलाकि इसके बावचूद धवन की काबलियत पर शक नहीं किया जा सकता है धवनों ऐसे तो छक्के मारने की तुलना में चौके ज़्यादा लगाते लेकिन श्रीलंका के खिलाब उन्हों छक्के मारने के लियास से कई बारती बल्लेबाजों को पचारते और नमबर दो पर जगए बनाई हुई धवन ने 9 टी 20 मैचों में कुल 11 छक्के लगाया और आगामी सीरीज में उनके पास इस मामले में टॉप पर जाने का मौका होगा रोईत शर्मा रोईत शर्मा एक ऐसे बल्लेबाज है जिने मौका मिलता है तो छक्के मारने से नहीं चूकते हैं पर जगे इन वाजों के खिलाब रोईत के पुल्षवार दोरा लगाये छक्के सभी को रास आते हैं स्रीलंका के खिलाब रोईत शर्मा की तरब से सारुदिक छक्के लगाने वाले बल्लेबाज हैं रोईत ने पंद्रा मैचों की त्यारा पारियों में 14 छक्के लगाएं हलाकि शिकरदाउन के पास रोईत रोईत को पीछे छोड़ने का मौका होगा क्योंकि रोईत इंगलेंड में होने के करड़ इस रीच का हिस्सा नहीं होंगे